गुड इवनिंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल learn technical में। फिर से दोस्तों नई रिक्रूटमेंट की इंफॉर्मेशन लेके आया हूँ। IFFCO की तरफ से नया Notification जारी करा गया है। Notification जो है मैंने दो तीन बार ट्राई करा, वो ओपन नहीं हो रहा है, लेकिन जो है सारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इसी पेज पे आपको मिल जाएगा। कोशिश करूंगा लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूं ताकि आपको जो है वो समझने में आसानी हो जाए कि क्या-क्या जो है वो मांगा गया है। और बिना Notification को रीड करे आप भी आवेदन मत करिएगा। रिक्रूटमेंट है दोस्तों Graduate Engineer Apprentice की पोस्ट के लिए, लेकिन 25,000 पर मंथ तक आपको स्टाइपेंड इसमें मिल जाएगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की तरफ नजर डालेंगे, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, कैसे आवेदन करना है, सभी चीज़ों के बारे में। तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं क्वालिफिकेशन की कि कौन-कौन अप्लाई कर सकता है। बैचलर डिग्री अगर आपने कर रखी है इंजीनियरिंग में, यानी कि बीई बीटेक अगर आपने करी हुई है किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी या जो है वो इंस्टीट्यूट से, आप अप्लाई कर सकते हैं। Mechanical, electrical, instrumentation and electronics और केमिकल, यही लोग आवेदन कर सकते हैं। 2017, 18, 19 और 20 बैच वाले अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों जो है सितंबर 2020 तक जिनका रिजल्ट आ जाएगा वही लोग आवेदन कर सकते हैं, जिनका रिजल्ट नहीं आएगा वो लोग अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो सितंबर में जो है वो 30 सितंबर तक आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाना चाहिए। उसके अलावा दोस्तों बात करें जिन लोगों ने पहले से एक्सपीरियंस ले रखा है वो अप्लाई नहीं कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस आपको बिल्कुल भी पे नहीं करनी है, फ्री में आप आवेदन कर सकते हैं। एज लिमिट यहाँ पे बताइए 30 साल मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है। बाकी age relaxation as per government rule मिलेगी जैसा कि पहले मिलती आई है। आपकी एज 30 साल से ज़्यादा 1 अगस्त 2020 तक नहीं होनी चाहिए। बाकी दोस्तों यहाँ पे ट्रेनिंग पीरियड की बात करें तो 1 साल का ये बोल रहे हैं, और यहाँ पे दोस्तों 1 साल के बाद भी मौका हो सकता है। यहाँ पे किसी भी तरह की जो है वो गारंटी आपको नहीं देंगे कि आपको इसके बाद जॉब मिलेगी, लेकिन 1 साल का ये रहेगा, ये पक्की बात है। उसके अलावा दोस्तों जो है बात करें सैलरी की, स्टाइपेंड की, कि स्टाइपेंड आपको कितना मिलेगा, तो 25,000 पर मंथ स्टाइपेंड आपको मिल जाएगा अगर आप इसमें सिलेक्ट होते हैं तो। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो यहाँ पे जो है वो साफ-साफ उन्होंने लिखा है कि सबसे पहले जो है एक तरह का ऑनलाइन टेस्ट होगा जो कि अलग-अलग सेंटर्स में होगा, जिसमें अहमदाबाद, बेंगलुरु, दिल्ली बहुत सारे सेंटर्स हैं। यहाँ पे जाके आपका जो है वो टेस्ट लिया जाएगा। उसके बाद इंटरव्यू के माध्यम से आपकी सिलेक्शन होगी। जो लोग शॉर्टलिस्टेड हो जाएंगे उसको एक मेडिकल एग्जामिनेशन से भी गुजरना पड़ेगा, जिसमें वो चेक करेंगे कि आपकी जो मेडिकल कंडीशन है वो सही है या नहीं है। उसके अलावा अप्लाई करने के लिए नीचे लिंक दिए हैं। लास्ट डेट 23/9/2020 है, इससे पहले पहले आपको आवेदन करना है और अगर आप जो है लेट हो जाते हैं तो आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे। अभी भी इनकी वेबसाइट में थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है जिसकी वजह से वेबसाइट ओपन नहीं हो रही है। उसके बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं, हो सकता है मेरा ही नेटवर्क जो है वो थोड़ा वीक है, तो इस वजह से जो है आप अप्लाई कर सकते हैं। लिंक यहाँ पे जो है वो क्लिक here to register पे क्लिक करना है और आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारी इंस्ट्रक्शंस भी दी गई हैं, आप चा-, चाहें तो एक बार रीड ज़रूर करिएगा ताकि आपको काफ़ी चीज़ें ऐसी पता चल जाएंगी जो जो है हम लोगों से मिस हो जाती हैं चीज़ें, वो आप जो है वो समझ लेंगे। बाकी दोस्तों जो है क्लिक here to register पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक कर देंगे email ID, name, mobile number, उसके बाद नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है और आगे आगे जो है आपको सारी चीज़ें फिल करनी है। फीस नहीं देनी है, फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं। 25,000 पर मंथ आपको जो है वो स्टाइपेंड मिल जाएगा। और अगर मौका मिलता है काम करने का IFFCO में तो बड़ी अपॉर्चुनिटी है आपके लिए सैलरी के साथ साथ कुछ सीखने की। सो ज़रूर अप्लाई करिएगा अगर आप एलिजिबल होते हैं। थैंक यू वेरी मच इस वीडियो को देखने के लिए और आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। अगर वीडियो से रिलेटेड फिर भी कुछ छूट गया है तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। आप कमेंट सेक्शन में अपनी जो है वो राय दे सकते हैं। मिलते हैं ऐसी किसी नई Job Update के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखिए।